नमस्कार दोफ्तों, क्या आपने PAN CARD, अपने आधार CARD के साथ लिंक किया है? नहीं किया है, तो इत्मिनान रखिए, अभी घबराईए भी मत, क्योंकि इसका जो date जो है, ये change हो चुका है, date extend हो चुका है, लेकिन ये extension बार-बार नहीं होने वाला ये भी बात समझे बार-बार-बार कितने बार extend होगा भई तो दुस्तों जो last date था ये था 30 September 2019 यानि कुछ दिन पहले आज से कुछ दिन पहले अभी जो extended date है नया जो तारीक आया है ये 31 December 2019 का आया हुआ है लाबरी जो तीन महीने आपको बढ़ा दिये गए है October, November, December तो अगर आपने पैन कार्ड को आपने आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं किया होगा क्योंकि जो income tax act जो है उसके अनुसार 139 AA के अनुसार आपको पैन कार्ड अपने आधार कार्ड के साथ लिंक करना compulsory है ठीक है compulsory मतलो समझे हो compulsory है आज नहीं तो कल आपको करने ही पड़ेगा फिर अगर बाद में कुछ problem होगा तो बोलिएगा मत कि ऐसा हो गया वैसा हो गया क्योंकि अगर आप 35 December 2019 के अंदर आप नहीं करोगे तो आपका पैन कार्ड जो है ये invalid हो जाएगा inoperative हो जागा यानि कि जहां कहीं भी यूज करोगे वहाँ पर यूज नहीं होगा वो डारेक्ट डिनाइं कर देगा बोलेगा कि ऐसा कोई पैन कार्ड है ही नहीं यहां पर आई बटन में दे दूँगा और नीचे डिस्क्रेप्शन में भी लिंक दे दूँगा आप यही वीडियो भी देख सकतो इस वीडियो को देखने के बाद आप चेक कर पाओगे कि आपका पैन काड आपके आधार कड के साथ लिंक है या नहीं है तो दोस्तों मेरा है 35 डिसंबर 2019 हो चुका है पैन काड से आधार काड को लिंक करने का तो दोस्तों मिलते हैं नए साइंस वेडियो में तब तक के लिए वंदे मातरम जै हेंद